हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे CTET 2023 के लिए, जो कि अगस्त 20 को आपका एग्जाम होने वाला है, उसके लिए हिंदी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जैसा आपका पेपर आया वैसा का वैसा, जो कि CTET दिसंबर 2019 में आपका पेपर हुआ था, उस पेपर को पूरा हम देखने वाले हैं हिंदी वाले पोर्शन को। उसमें क्योंकि आपको पता है गद्यांश आता है, एक गद्यांश आता है और एक आता है पद्यांश, तो दोनों हम देखने वाले हैं। पहले अच्छे से पढ़ेंगे, फिर उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसके आंसर देंगे। इसके अलावा जो पेडागोजी के क्वेश्चन है उसको भी हम, पेडागोजी को भी इसी क्लास में हम देखने वाले हैं, हिंदी के पेडागोजी को। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। पहले हम गद्यांश देख लेते हैं, जो कि हमारा पहला ही गद्यांश दिया गया है, उसे हम पढ़ लेते हैं। पहले ध्यानपूर्वक गद्यांश को पढ़ेंगे, उसके बाद इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनके आंसर हम देने वाले हैं। आधुनिक शिक्षा का नतीजा हमने देख लिया, हमने उस शिक्षा का नतीजा भी देख लिया जिसमें विकसित विज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है। ये नोट करिएगा, सबसे महत्वपूर्ण स्थान है, जिसके कारण व्यक्ति को कहीं भी या कितना भी मिलने के बावजूद तृप्ति नहीं होती। इसका कारण यही है कि शिक्षा के स्वाभाविक और आवश्यक अंगों को छोड़कर हमने ऐसे विषयों पर ध्यान, अधिक ध्यान दिया है जो मनुष्य का एक तरफा विकास करते हैं, जिनके कारण व्यक्तित्व का बड़े से बड़ा भाग अतृप्त रह जाता है। बाल्यावस्था में भी कला शिक्षा को अभी तक उचित स्थान नहीं मिला है। कला शिक्षा को अभी तक उचित स्थान नहीं मिला है। आगे देख लेते हैं, जहां मिलता है वहां बच्चा ग्यारह वर्ष, ग्यारह बारह वर्ष के होते ही उसके शिक्षा क्रम में से कला प्रवृत्तियों को निकाल दिया जाता है। जो उसका ज्ञान मिलना शुरू होता है तब उसकी कला प्रवृत्तियां हैं उनको निकाल दिया जाता है। ऐसा ही हर्बर्ट रीड ने कहा है। क्या कहा है वो देख लेते हैं। हमारा अनुभव हमें बताता है कि हर व्यक्ति ग्यारह साल की उम्र के बाद किशोर अवस्था और उसके बाद में सारे जीवन काल तक किसी न किसी कला प्रवृत्ति को अपने भाव प्रकटन का जरिया बनाए रख सकता है। आज के सभी विषय जिन पर हम अपनी एकमात्र श्रद्धा का श्रद्धा करते हैं, जैसे गणित, भूगोल, इतिहास, रसायन शास्त्र और, और यहाँ तक कि साहित्य भी, जिस तरह पढ़ाए जाते हैं उन सब की बुनियाद कैसी है? तार्किक है। उन सब की बुनियाद तार्किक है। इन पर एकमात्र जोर देने के कारण कला प्रवृत्तियाँ जो भावना प्रधान होती हैं, जो कला प्रवृत्तियाँ होती हैं वो भावना प्रधान होती हैं, पाठ्यक्रम से करीब करीब निकल गई हैं, निकल जाती हैं। ये प्रवृत्तियाँ केवल पाठ्यक्रम से ही नहीं बल्कि कहाँ कहाँ से निकल जाती हैं देख लेते हैं आगे, इस गद्यांश में लिखा हुआ है। <clears throat> बल्कि इन तार्किक विषयों के महत्व देने के कारण व्यक्ति के दिमाग से बिल्कुल निकल जाती हैं। किशोर अवस्था को इस तरह गलत रास्ते पर ले जाने का नतीजा भयानक हो रहा है। सभ्यता रोज ब रोज बेढब होती जा रही है, व्यक्ति का गलत विकास हो रहा है, उसका मानस अस्वस्थ है, परिवार दुखी है, समाज में फूट पड़ी है और दुनिया का ध्वंस करने का ज्वर चढ़ा है। इन भयानक अवस्थाओं को हमारा ज्ञान विज्ञान सहारा दे रहा है। आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है। तो अब हमारे ये गद्यांश हो गया। अब हम इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसके आंसर देंगे गद्यांश के अनुसार। पहला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, क्या कह रहा है देख लेते हैं। अनुच्छेद के आधार पर हमें किस पर सर्वाधिक ध्यान ध्यान देने की जरूरत है? तो सर्वाधिक ध्यान देने की जरूरत हमें किस पे है भाई? क्योंकि इसमें साफ साफ लिखा था, क्या लिखा था भाई? जो भूगोल गणित वगैरह हैं, भूगोल गणित इतिहास और रसायन शास्त्र, इसके अलावा जो साहित्य हैं, इनके ऊपर ध्यान देने की वजह से हमारी जो कला प्रवृत्तियां हैं वो खो गई हैं। तो कला प्रवृत्तियां हमारे जीवन में बहुत ही ज़्यादा सहायक होती हैं। तो कहीं ना कहीं कला प्रवृत्तियां जो हैं, कला प्रवृत्तियों पर सर्वाधिक ध्यान देने की ज़रूरत है अकॉर्डिंग टू गद्यांश, गद्यांश के अनुसार। तो ऑप्शन नंबर टू होगा गद्यांश के अनुसार कला प्रवृत्तियाँ will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बानवे। क्वेश्चन नंबर बानवे देख लेते हैं। अनुच्छेद के अनुसार गणित, भूगोल, इतिहास आदि विषय हैं। कैसे विषय हैं? तर्क प्रधान है, भाव प्रधान है, कला प्रधान है, बोध प्रधान है। तो जैसा कि इसमें लिखा है ये कैसे भी उन सबकी बुनियाद कैसी है? तार्किक है। उन सबकी बुनियाद कैसी है? गणित, भूगोल, इतिहास, रसायन शास्त्र, यहाँ तक कि साहित्य भी कैसे हैं? तार्किक हैं। तो ये क्या है भाई? तर्क प्रधान है। गणित, भूगोल, इतिहास आदि कैसे हैं भाई? तर्क प्रधान है। अगर कला प्रवृत्ति की बात होती तो वो कैसी होती भाई? वो होती भाव प्रधान। कला प्रवृत्तियाँ कैसी हैं? भाव प्रधान होती हैं। लेकिन जो गणित, भूगोल, इतिहास है ये हमारे तर्क प्रधान हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर एक will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर तिरानवे। ज्ञान विज्ञान को बहुत अधिक महत्व देने के कारण क्या हो रहा है? समाज उन्नति कर रहा है, समाज में विभाजन हो रहा है? जी हाँ। व्यक्ति सृजन की राह पर है? जी बिल्कुल नहीं। व्यक्ति विध्वंस की राह पर है? जी नहीं। इसका जो राइट आंसर होगा अकॉर्डिंग टू गद्यांश, गद्यांश के अनुसार इसका जो हो, आपने पढ़ा था ना, समाज में फूट पड़ रही है, मतलब समाज में विभाजन हो रहा है, तो समाज में विभाजन हो रहा है, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Option number two will be the right answer. आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरानवे। किशोर अवस्था तार्किकता की प्रधानता और भाव के अभाव में डैश का रास्ता अपना रही है। तो जो किशोर अवस्था है वो तार्किकता की प्रधानता की वजह से, और जो तार्किकता प्रधान क्या है अभी, भूगोल, गणित, इतिहास, रसायन शास्त्र और जो साहित्य हैं, इन ये सब कैसे हैं? तार्किक प्रधान है, तार्किकता प्रधान है। और कला प्रवृत्तियाँ कैसी हैं? भाव प्रधान है। तो भाव प्रधान के अभाव में डैश का रास्ता चुना जा रहा है। कैसा चुना जा रहा है? ज्ञान का तो चुना नहीं जा रहा है, प्रगति का भी नहीं चुना जा रहा है, क्रम का भी नहीं चुना जा रहा है, ये चुना जा रहा है पतन का रास्ता चुना जा रहा है। गद्यांश के अनुसार इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर एक पतन का रास्ता चुना जा रहा है, क्योंकि वो कला प्रवृत्तियाँ बिल्कुल खो गई हैं। कला प्रवृत्तियाँ आज, कला प्रवृत्तियों पर आजकल लोग ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। जो लोग हैं वो भूगोल, गणित, विज्ञान इन्हीं पर ध्यान दे रहे हैं। तो इस वजह से इस कला प्रवृत्तियाँ खोती जा रही हैं और कला प्रवृत्तियाँ भाव प्रधान है और भाव के अभाव में व्यक्ति का क्या होता है अभी, किशोर अवस्था का क्या हो रहा है, पतन हो रहा है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो गया राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पिचानवे। इनमें से कौन सा शब्द समूह से भिन्न है, इनमें से कौन सा अलग है वो हमें बताना है। तार्किक, स्वाभाविक, साहित्यिक अभिव्यक्ति। तो आप देख रहे हैं तार्किक, स्वाभाविक, साहित्यिक एक जैसे हैं, लेकिन अभिव्यक्ति जो है किसी भी चीज़ को व्यक्त करना, किसी भी चीज़ को हमें बोलकर व्यक्त करना ही अभिव्यक्ति होती है, जबकि तार्किक, स्वाभाविक, साहित्यिक लगभग एक जैसे होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number four, four will be the right answer, यही सबसे भिन्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छियानवे। क्वेश्चन नंबर छियानवे हम देख लेते हैं। आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है, वाक्य में निपात है। इस वाक्य में क्या निपात है? आज निपात है, भी है, इस है या में है। तो मैं आपको बता दूं तालीम में, में क्या है हमारा निपात है, तो में will be the right, भी will be the right answer. तालीम भी, तालीम भी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो भी दिया है option number two will be the right answer. अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा सत्तानवे। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे हमें गद्यांश के अनुसार इसका जवाब देना है। विकसित शब्द में प्रत्यय है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं एक होता है उपसर्ग, एक क्या होता है उपसर्ग होता है, और एक हमारा क्या होता है प्रत्यय, एक हमारा प्रत्यय होता है। तो जो उपसर्ग होता है वो शुरू में लगता है, हमारा जो उपसर्ग होता है वो शुरू में जुड़ता है, और जो प्रत्यय होता है वो लास्ट में जुड़ता है। क्या होता है भाई, उपसर्ग शुरू में, उसे शुरू में, उपसर्ग मतलब शुरू में, और प्रत्यय जो है लास्ट में जुड़ता है। जैसे विकसित में प्रत्यय पूछा है तो विकसित में हमारा प्रत्यय क्या है भाई, सित है, इत है, ता है या सत है। तो मैं आपको बता दूं इत, विक्स इत, तो हमारा इत हमारा क्या हो जाएगा प्रत्यय, प्रत्यय हमारा क्या हो जाएगा विकसित में इत हमारा प्रत्यय हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे देख लेते हैं। अनुच्छेद के अनुसार जो हमारा गद्यांश है उसके अनुसार कहा जा सकता है कि आधुनिक शिक्षा का नतीजा है। आधुनिक शिक्षा का नतीजा क्या हो रहा है भाई, क्योंकि जब भूगोल, गणित और रसायन शास्त्र के चक्कर में हम क्या भूल रहे हैं भाई, कला प्रवृत्तियाँ भूल जा रहे हैं, तो उस वजह से हमारा जो आधुनिक शिक्षा का नतीजा जो है वो क्या हो रहा है, सुखद तो हो नहीं रहा है, औसत भी नहीं है, पता भी नहीं है कह सकते हैं। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा दुखद है। कैसा है भाई, दुखद है, ये कह सकते हैं। Option number two will be the right answer, गद्यांश के अनुसार हमारा यही आंसर होगा। अब क्वेश्चन नंबर निन्यानवे देख लेते हैं और गद्यांश का ये आखिरी क्वेश्चन होने वाला है।
आधुनिक शिक्षा में किस विषय को सबसे महत्व, सबसे अधिक महत्व दिया गया है? तो किसको सबसे अधिक महत्व दिया गया है? आपके पैराग्राफ के शुरू में ही लिखा है, आपके पैराग्राफ के शुरू में ही लिखा है किसको महत्व दिया जा रहा है? विज्ञान को, विकसित विज्ञान को सबसे ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? विज्ञान। विज्ञान will be the right answer. इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विज्ञान will be the right answer. Option number three will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, अब हमारा जो आ रहा है वो काव्यांश आ रहा है। क्या आ रहा है अभी? काव्यांश आ रहा है। और काव्यांश के जो क्वेश्चन है वो 100 से 105 तक, अर्थात 6 क्वेश्चन है इससे रिलेटेड। तो पहले हम इस काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और फिर उसके बाद इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनका जवाब देंगे। तो पढ़ लेते हैं। साकार दिव्य गौरव विराट पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल, मेरी जननी के हिमक्रीट मेरे भारत के दिव्य भाल। फिर आगे देख लेते हैं। मेरे नगपति मेरे विशाल, युग युग अजय निर्बंध मुक्त, युग युग गर्वोन्नत नित महान, निश्चिम व्योम में तान रहे, युग से किस महिमा का वितान, कैसी आखंडीय चीर समाधि, कैसी ये चीर समाधि। यतिवर कैसा ये अमर ध्यान, तू महाशून्य में खोज रहा, किस जटिल समस्या का निदान, उलझन का कैसा विषम जाल, मेरे नगपति मेरे विशाल। तो अब हमें इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनका जवाब हमें देना है। तो इसके क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100 क्या है भाई? हिमक्रीट। हिमक्रीट का जो आशय है वो क्या है? ठंडा मुकुट है, बर्फ का मुकुट है, चांदी का मुकुट है या स्वर्ण मुकुट है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बर्फ का मुकुट। तो हिम मीन्स बर्फ और क्रीट मीन्स मुकुट। आप ऐसे इसको अलग अलग करके इसका आंसर लगा सकते हैं। हिम मतलब बर्फ, हिम मतलब बर्फ और क्रीट मतलब क्या हो जाएगा भाई? क्रीट मतलब जो हो जाएगा वो हो जाएगा मुकुट। तो हम कह सकते हैं बर्फ का मुकुट हमारा राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 101 देख लेते हैं भाई। नगपति का विग्रह और समास होगा। नगपति का विग्रह और समास क्या होगा? तो इस गद्यांश के अनुसार वैसे तो हमारा नागों का पति, नागों का पति हमारा हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा, लेकिन इस गद जो काव्यांश है, काव्यांश के अनुसार जो इसका राइट आंसर होगा नगों का पति जो है अर्थात कर्म नगपति, नगों का पति अर्थात नगपति, तो हमारा ये क्या हो जाएगा? कर्मधारय हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर 2 हमारा राइट आंसर हो जाएगा, नगों का पति अर्थात पर्वतों का पति नगपति अर्थात कर्मधारय हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Option number two will be the right answer. आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102। किस पंक्ति में कहा गया है कि हिमालय शक्ति की ज्वालाओं का ढेर है? हिमालय क्या है? शक्ति की ज्वालाओं का ढेर है। ये किस पंक्ति में कहा गया है, मतलब किस में कहा गया है, तो ये हमसे पूछा गया है। तो आपको पता है इसकी जो पहली ही पंक्ति है, इसकी जो दूसरी पंक्ति है उसमें साफ साफ लिखा है, क्या लिखा है? पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल। क्या है भाई? पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री में दिया है पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल will be the right answer. आगे बढ़ते हैं next question, question number question number हमारा 103, क्वेश्चन नंबर 103 अब हम देख लेते हैं अभी क्वेश्चन नंबर 103, जिसे जीता ना जा सके उसके लिए कविता में कौन सा शब्द प्रयुक्त है? तो हमें काव्यांश के अकॉर्डिंग इसका जवाब देना है। अब आपको पता है जिसे जीता ना जा सके उसे हम क्या कहते हैं? अजय। और ये हमारे काव्यांश में भी दिया है अजय। तो अजय हमारा क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, Ajay will be the right answer, जिसे जीता ना जा सके। ठीक है। और निस्सीम शब्द में कौन सी संधि है? निस्सीम शब्द में कौन सी संधि है ये हमसे पूछा गया है। तो आप जब निस्सीम का संधि विच्छेद करेंगे तो आप क्या करेंगे? नी और फिर विसर्ग लगाएंगे और फिर सीम, तो ये क्या हो जाएगा? विसर्ग संधि हो जाएगी। क्या हो जाएगी? विसर्ग संधि। तो option number three will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय को यतिवर कहकर संबोधित किया गया है क्योंकि वह क्या है? भारत का प्रहरी है, पर्वतों का स्वामी है, समाधि में लीन है, समस्या का हल ढूंढ रहा है। तो इसका क्या है भाई? समाधि। क्या है भाई? समाधि हमारा जो है वो कौन सा आंसर होगा भाई? समाधि वाला। कैसी अखंड ये चिर समाधि, कैसी अखंड ये चिर समाधि, इससे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? समाधि में लीन है। क्या है भाई? समाधि में लीन है। Option number three will be the right answer. अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब दोस्तों जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो हमारे भाषा के शिक्षा शास्त्र से रिलेटेड है, अर्थात हम कह सकते हैं पेडागोजी के क्वेश्चन अब हमारे आ रहे हैं। तो अभी ये पंद्रह क्वेश्चन हमारे कंटेंट से हो गए थे। अब हमारे जो पंद्रह क्वेश्चन होने वाले हैं वो हमारे पेडागोजी से होने वाले हैं। तो देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य है। तो क्या उद्देश्य होता है? जो प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का जो आकलन करते हैं उसका क्या उद्देश्य होता है? उसकी पठन क्षमता का हम आकलन करते हैं, या उसके भाषा प्रयोग की क्षमता का आकलन करते हैं, या उसके लेखन क्षमता का आकलन करते हैं, या बोलने की क्षमता का आकलन करते हैं। तो भाषा का आकलन करना है, हमें क्या करना है अभी? भाषा का आकलन करना है। तो हमें बोलने से तो कोई मतलब रहेगा नहीं, लिखने से भी इसका कोई मतलब होगा नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा बी भी नहीं होगा, टू भी नहीं होगा, उसकी पठन क्षमता का आकलन। हमें क्या है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य क्या होता है? उसकी पठन क्षमता का आकलन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107। तो ये क्या कह रहे हैं, इनमें से कौन सा भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावी है? भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावी जो है वो हमसे पूछा गया है। तो हम बता देंगे कौन सा है अभी, कहानी कहना, कहानी लिखना, घटना वर्णन या श्रुतलेख। तो सबसे कम इम्पोर्टेंट है जो, जो सबसे कम प्रभावी है वो हमारा होगा श्रुतलेख। कहीं ना कहीं घटना का वर्णन करना तो हमारा थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, कहानी लिखने के लिए हम कहेंगे तो वो भी थोड़ा हमारा क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा, और कहानी कहना भी हमारा थोड़ा प्रभावी हो सकता है। लेकिन श्रुतलेख जो है हम उसे बार बार लिखने के लिए कहें तो ये थोड़ा सही नहीं रहेगा। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ, क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ देख लेते हैं। आकलन की प्रक्रिया में केवल बच्चे की क्षमताओं का आकलन नहीं होता, बल्कि शिक्षक की शिक्षण प्रक्रिया का भी आकलन होता है। जी हाँ, ये विचार क्या है, पूर्णतः सही है, अंशतः सही है, पूर्णतः गलत है या निराधार है। तो दोस्तों मैं बता दूं, जब हम जब हम क्या करते हैं, बच्चे की आकलन की आकलन करते हैं जब बच्चे का, तो हम केवल उसकी क्षमताओं का आकलन नहीं करते होते हैं। एक्चुअली हम हमारी जो शिक्षण पद्धतियाँ हैं, जो हमारा टीचिंग, जो लर्निंग मटेरियल है, हमारा जो लर्निंग प्लान है, जो हमारा लेसन प्लान है, उसका भी क्या होता है, आकलन होता है। तो ये पूर्णतः क्या है, सही है, ये पूर्णतः बिल्कुल सही है। Option number एक will be the right answer. अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ देख लेते हैं। रीमा ने तीसरी कक्षा में पढ़ने वाली रितिका की भाषा क्षमता, भाषा निष्पादन संबंधी क्रमिक प्रगति का ब्यौरा उसके अभिभावकों को दिया। रीमा डैश के आधार पर ये जानकारी दी। तो रीमा ने ये जानकारी जो दी उसको ऑब्जर्व करके दी थी, एक बार में उसी टाइम ऑब्जर्व करके दे दी, या पोर्टफोलियो जो बनाई थी उस पे आधार पे दी, या जांच सूची या लिखित परीक्षा के आधार पर। तो वो जो दे रही है वो किसके आधार पर दे रही है भाई, पोर्टफोलियो। क्योंकि पोर्टफोलियो में क्या होता है, पूरे साल का ब्यौरा होता है, उसकी प्रगति का पूरा ब्यौरा होता है पोर्टफोलियो में, तो उसी आधार पर ये जानकारी उसने दी है। तो option number two will be the right answer, portfolio will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ दस, क्वेश्चन नंबर एक सौ दस हमारा ये रहा। पहली कक्षा में डैश भी लिखना के अंतर्गत आता है। तो पहली कक्षा में बच्चे क्या होते हैं, उन्हें लिखना तो आता नहीं है, कोई अक्षर तो बनाना नहीं आता है, उन्हें क्या करना आता है, अगर उन्हें कोई काम आता है तो उन्हें ये करना आता है, उन्हें ये करना आता है, मतलब उसे चित्र बनाने आते हैं, उल्टा सीधा चित्र बनाने आते हैं। उन्हें क्या करना आता है, इस टाइप से एक चित्र बना दिया, इस टाइप से चित्र बनाने उन्हें आते हैं। तो जो चित्र बनाना होता है वही उनका लिखना कहलाता है। जो जो छोटे बच्चे होते हैं, तो जो छोटे बच्चे होते हैं तो वो क्या करते हैं, छोटे होते हैं तो वो क्या चित्र ही तो बनाते हैं, उन्हें वाक्य लिखना, शब्द लिखना और अक्षर बनाना तो आता नहीं है। तो जो वो चित्र बनाते हैं छोटे मोटे, वही उनका क्या कहलाता है, लिखना कहलाता है, लिखना के अंतर्गत आ जाता है। तो option number four will be the right answer. इस टाइप का क्वेश्चन जो मैंने पिछली क्लास कराई थी आपको हिंदी की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाली, उसमें भी सेम क्वेश्चन था, जो कि दो हज़ार इक्कीस वाले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने कराए थे। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह। प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है। सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है भाई, अनुमान लगाना, संदर्भ, अर्थ, अक्षरों की पहचान या पढ़ने का उद्देश्य। तो भाई पढ़ने का उद्देश्य सबसे कम महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि बच्चा अनुमान लगाना तो अच्छी बात है, थोड़ा महत्वपूर्ण हो सकता है, संदर्भ अनुसार अर्थ निकालना ये भी महत्वपूर्ण होगा, अक्षरों की पहचान भी, थोड़ा थोड़ा अक्षर की पहचान भी होनी चाहिए। लेकिन पढ़ने का उद्देश्य कि भाई वो पढ़ना ही चाहिए उसे, पढ़ने के लिए वो ऐसा करे, तो ये हमारा थोड़ा गलत हो जाएगा। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा एक सौ बारह।
भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है? तो भाषा अर्जन क्षमता होती है वो किसके अंतर्गत संबंधित होती है, किस किस से संबंधित होती है, ये हमसे पूछा गया। पियाजे, चॉम्स्की, स्किनर या ब्रूनर। तो दोस्तों जब मैंने भाषा अर्जन की क्लास कराई थी, पैडागोजी का जो टॉपिक है हिंदी भाषा का भाषा अर्जन, उसकी जब मैंने क्लास कराई थी तो उसमें मैंने आपको एक डेफिनेशन लिखवाई थी। सबसे पहला सबसे पहला काम जो मेरा था वो यही था, चॉम्स्की की एक डेफिनेशन लिखवाना कि भाषा अर्जन की क्षमता का क्या होती है, बच्चे के अंदर जन्मजात होती है। बच्चे में जो भाषा अर्जन की क्षमता होती है वो क्या होती है, जन्मजात होती है। तो एक बात कौन कहते हैं भाई, चॉम्स्की कहते हैं। तो इसका चॉम्स्की राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चॉम्स्की ही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा क्या हो गया 113 देख लेते हैं हम। प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी कौन सा संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होगा भाषा सीखने में? क्या कंप्यूटर होगा, बाल साहित्य होगा, समाचार पत्र होगा, टेलीविज़न होगा, क्या होगा? तो मैं आपको बता दूं, ना तो कंप्यूटर होगा, ना तो समाचार पत्र होगा, ना ही टेलीविज़न होगा। जो प्राथमिक स्तर पर होगा बाल साहित्य होगा। क्या होगा? बाल साहित्य सबसे अधिक अच्छा संसाधन होगा, सबसे महत्वपूर्ण संसाधन होने वाला है। तो option number two will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114। बच्चे अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हुए हिंदी भाषा की कक्षा में अपनी बात कहते हैं, ये बात डैश है, क्या स्वाभाविक है, निंदनीय है, विचारणीय है, अनुचित है? भाई अनुचित तो हम कह नहीं सकते, क्योंकि छोटे बच्चे हैं वो अपनी मातृभाषा के साथ ही तो सीखेंगे, है ना, हम अपनी मातृभाषा के साथ ही तो सीखेंगे। और मातृभाषा बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और मातृभाषा का हमें सम्मान भी चाहिए, करना चाहिए। अगर हम शिक्षक हैं, अगर हम एक शिक्षक हैं तो बच्चों की मातृभाषा का सम्मान करना चाहिए, निंदा तो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। तो ये कैसी होती है भाई, स्वाभाविक होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, स्वाभाविक will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115 अब हम देख लेते हैं। बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है, हमारी डैश ब डैश का अभिन्न अंग है। तो बहुभाषिकता क्या है? हमारी सभ्यता संस्कृति है, सभ्यता साहित्य है, सभ्यता साहित्य है, संस्कृति साहित्य है, संस्कृति चुनौती है। तो मैं आपको बता दूं, हमारी जो बहुभाषिकता है वो हमारी क्या है, सभ्यता भी है और हमारी संस्कृति भी है। तो सभ्यता और संस्कृति का अभिन्न अंग है बहुभाषिकता। बहुभाषिकता बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116, क्वेश्चन नंबर 116 अब हम देख लेते हैं। प्राथमिक स्तर पर पाठ्यपुस्तक में कार्टून, भाषण, विज्ञापन आदि बच्चों के भाषा क्षमता विकास में डैश हैं। भाषा अर्जन विकास में क्या करते हैं भाई, जो हमारे बच्चों की भाषा क्षमता विकास में क्या करते हैं, पाठ्य पुस्तक में जो कार्टून, भाषण, विज्ञापन जो होते हैं वो क्या काम करते हैं, वो करते हैं, वो हमारे लिए क्या होते हैं, विकास में सहायक होते हैं। बच्चे के विकास में क्या होते हैं, सहायक होते हैं। बाधक तो बिल्कुल नहीं होते, निरर्थक भी नहीं होते, अनुपयोगी भी नहीं होते हैं, बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होते हैं।
सहायक होते हैं, तभी तो ये कहीं ना कहीं प्राथमिक स्तर पर जो बच्चों की किताबें होती हैं उसमें कार्टून बनाते हैं, जिससे कि एक्चुअली बच्चों को, छोटे बच्चे जो होते हैं उन्हें कार्टून देखना बहुत अच्छा लगता है। उन्हें कार्टून देखना क्या लगता है, बहुत अच्छा लगता है, और रंग बिरंगी चीज़ें देखना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए विज्ञापन दिए होते हैं। और हमारा क्या दिया होता है अभी, विज्ञापन के साथ कार्टून भी दिए होते हैं, भाषण भी दिए होते हैं, तो ये बहुत सहायक होते हैं इसीलिए, और उपयोगी भी होते हैं और बहुत लाभदायक होते हैं बच्चे के लिए। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक will be the right answer. अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह अब हम देख लेते हैं। ये रहा, पांचवी कक्षा की सुहानी पांचों, किन्हें, आंखें, दोनों आदि शब्द लिखती है। आप सुहानी के लेखन क्षमता के बारे में क्या कहेंगे? क्या वह अनुनासिक चिन्ह का प्रयोग बिल्कुल नहीं जानती? ये बात हम बिल्कुल नहीं कहेंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं हर शब्द में बिंदी लगी हुई है, अनुसा अनुनासिक यही तो होती है भाई, तो हर शब्द में क्या है, अनुनासिक का प्रयोग किया गया है, अनुनासिक चिन्ह का क्या किया है, प्रयोग किया गया है, बिंदी का प्रयोग किया गया है, ना वाली बिंदी का प्रयोग किया गया है, अणा वाली बिंदी का प्रयोग किया गया है। तो भाई ये तो कहना गलत है कि बिल्कुल प्रयोग नहीं जानती है, जानती है भाई। वह अनुनासिक प्रयोग के प्रति सजग है ये भी नहीं कहेंगे। वह अनुनासिक चिन्ह के प्रयोग के प्रति लापरवाह बिल्कुल नहीं कहेंगे, लापरवाह होती तो इतना अच्छे से कैसे लिख पाती। वह अनुनासिक चिन्ह के नियम का अति सामान्यीकरण करती, वो अति सामान्यीकरण करती है, इसीलिए तो ऐसा कर रही है, बार बार लगा रही है, अनुनासिक बार बार लगा रही है, तभी तो, क्योंकि वो अधिक अधिक से मतलब जरूरत से ज़्यादा सामान्यीकरण इसका कर रही है। तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा, option number four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह। विद्यालय में भाषा शिक्षण के लिए कोई कार्यक्रम शुरू करते समय सबसे महत्वपूर्ण है। तो सबसे महत्वपूर्ण जो होता है वो क्या होता है, बच्चे की लिखित क्षमता को पहचानना? बिल्कुल नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं होता है। बच्चे की सहज भाषाई क्षमता को पहचानना, बच्चे की सहज मौखिक अभिव्यक्ति को पहचानना या बच्चे की पठन क्षमता को पहचानना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, बच्चे की सहज भाषाई क्षमता को पहचानना। ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा और ये दोनों हमारे गलत हो जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा क्या हो जाएगा एक सौ उन्नीस। क्वेश्चन नंबर हमारा एक सौ उन्नीस क्या कह रहा है देख लेते हैं। कई बार बच्चे जब स्कूल जाते हैं, कई बार जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो दो या तीन भाषाओं को डैश और बोलने की क्षमता से लैस होते हैं। तो क्या होते हैं, दो या दो से अधिक भाषाएं जो होती हैं वो पढ़ना जानते हैं? बिल्कुल नहीं। प्राथमिक स्तर पर बच्चे कहाँ जानते हैं इतना पढ़ना, लिखना भी नहीं जानते हैं, रटना भी नहीं जानते हैं, तो वो क्या करते हैं, समझना जानते हैं। थोड़ा बहुत जो उनका माहौल है, घर का माहौल जो है उसके अकॉर्डिंग घर पे कहीं ना कहीं दो तीन भाषाएं बोली जाती होंगी, उनकी जो मातृभाषा है वो भी बोली जाती होगी, हिंदी भी बोली जाती होगी, इंग्लिश भी बोली जाती होगी। इस प्रकार से दो से तीन भाषा हो जाएंगी, दो से ज़्यादा भाषाएं हो जाएंगी, तो उन भाषाओं को वो समझता है, लेकिन लिखना पढ़ना थोड़ी ना जानता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा एक सौ बीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस, किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी डैश को सीखना, उसकी डैश को सीखना। क्या है भी अवधारणाओं और विषय वस्तु, विषय वस्तु हमारा गलत हो जाएगी, विषय वस्तु हमारी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, और विषय हमारा क्या हो गया, गलत हो गया, तो एक ही ऑप्शन बचा, तो उसकी अवधारणाओं और उसकी शब्दावली को सीखना हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Option number three will be the right answer. So दोस्तों आशा करता हूँ आपको पूरी क्लास पसंद आई होगी और आपको ऐसा लगता होगा कि सर अगर इस टाइप के क्वेश्चन आप हमारे एग्जाम में आ गए जो कि 20 अगस्त को होने वाला है तो आप आसानी से कर देंगे। अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप क्लास को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि आपको पता है शेयर करने से हमारा जो ज्ञान है वो बढ़ता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आप हमारी इस टाइप की क्लासेस तुरंत पा लें। तो thank.